उत्तर प्रदेश में हुए सड़क हाथसे में 36 गड़ के तीन लोगों की मौत हो गई ये सभी एक ही परिवार के रहने वाले हैं बताया जा रहा है कि सूरजपुर जिले का परिवार बनारस परिवार एक पूजा कारेक्टर में शामिल होने जा रहा था इसी दौरान उनकी कार अन्यंतरत होकर पलट गई हाथसे में तीन लोगों की मौके पर मौत होई जबकि एक शक्स खायल है सूरजपुर के वरिष्ट पत्रकार उपेंद्र दुबे अपनी पत्नी मा और बेटे के साथ कार में सवार होकर शनिवार सुबह बनारस के लिए निकले सुरचपर बनारस रोड पर वाम्हनी के पास उनकी कार अन्यंत्रत होकर पलट गई हाथसे में उपेंद्र की मा, उनके बेटे और पत्नी की मौके पर ही मौत हो गई महीं उपेंद्र गंभी रूप से घायल है मौके पर माजूद लोगों ने उन्हें अस्पिताल में भरती कराया आसपास के लोगों ने बताया के हाथसा भयावह था कारपूरी रफ्तार से सड़क पर पलट गई यही वज़े रही के तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई गतना की खबर लगते ही सूरजपुर में शोक की रहर है